साइकल चलाने के शीर्ष पांच लाब मानसिक भलाई में सुधार करता है साइकलिंग शारीरिक व्यायाम के साथ-साथ बाहर होने और नए विचारों की खोच करता है आप एकल सवारी कर सकते हैं जिससे आपको अपनी चिंताओं और चिंताओं को संसाधित करने का समय मिल सकता है या आप एक ऐसे समून के साथ सवारी कर सकते हैं जो आपके सामाजिक दायरी को व्यापक बनाता है वजन घटाने को बढ़ावा देता है वजन घटाने की बात करने पर साधारन समीकरन मस्ट कैलोरी बाहर कैलोरी से अधिक होना चाहिए इसलिए आपको वजन कम करने के लिए अधिक कैलोरी जलाने के आवशकता है तीवरता और राइडर के वजन के आधार पर साइकलिंग से 400 से 1000 कैलोरी के बीच कैलोरी बर्न होती है दिल की बीमारियों और कैंसर के खत्रे को कम करता है साइकल चलाने से आपके दिल की धड़कन बढ़ जाती है और आपके शरीर में रक्त पंप करने का दौर शुरू हो जाता है और ये कैलोरी को जला देता है जिससे आपका वजन कम होने की संभावना बढ़ जाती है नतीजन ये हिर्दय रोगों और कैंसर जैसी बीमारियों के विकास के जोखिम को कम करने के लिए स्वस्थ होने के रूप में व्यायाम के रूपों में से एक है भैतर नींद ये शायद रोकेट साइंस नहीं है कि बाइक पर खुद को ठका देने से आपकी नींद सुधर जाएगी लेकिन अब ये साबित हो गया है लिंक के पीछे के कारण चिंता में कमी ला सकते हैं व्यायाम के बारे में जो सोने की शमता को बढ़ाता है आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है उपरी श्वसन प्रणाली के स्वास्थे पर साइकलिंग के बहुत बड़े लाब हैं इस प्रकार आम सर्दी की घटनाओं को कम करता है हलके व्यायाम आवश्यक प्रोटीन के उत्पादन को बढ़ा कर और आलसी श्वेत रक्त कोशिकां को जागरत करके हमारी इम्यून सिस्टम में सुधार कर सकते हैं